नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। यहां पर आपको देखने को मिलेंगे आज की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में। चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। दिल्ली शराब घोटालों में आम आदमी पार्टी को आरोपी बनाने पर कर रहे हैं विचार, मनीष सिसोदिया केस में सीबीआई ईडी ने सुप्रीम कोर्ट से कहा। जी हां दोस्तों, दिल्ली शराब घोटाला केस में जेल में बंद दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया की जमानत अर्जी पर सुनवाई के दौरान सीबीआई और ईडी ने सुप्रीम कोर्ट को बड़ी जानकारी दी है। सीबीआई यानी कि केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो और ईडी यानी कि परिवर्तन निदेशालय ने सोमवार को सुप्रीम कोर्ट में कहा कि वह दिल्ली आबकारी नीति संबंधी मामले में आम आदमी पार्टी को आरोपी बनाने पर विचार कर रहे हैं। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मनीष सिसोदिया दिल्ली शराब घोटाला केस में इसी साल फरवरी से जेल में बंद है। मामले में दोनों जांच एजेंसियों की ओर से अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल SV Raju ने न्यायमूर्ति संजीव खन्ना और न्यायमूर्ति SVN भट्टी की पीठ से कहा कि उन्होंने राज्य को निर्देश दिए हैं कि एजेंसियां आम आदमी पार्टी को आरोपी बनाने पर विचार कर रही है। हालांकि पीठ ने राजू से मंगलवार को इस बारे में अपना रुख स्पष्ट करने को कहा है कि क्या सीबीआई और ईडी की जांच वाले मामले में आपके खिलाफ अलग अलग आरोप होंगे। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, हमारी परीक्षा न लें, ईरान को इजराइल की धमकी, दुनिया का सपोर्ट मांगकर बोले नेतन्याहू, यह युद्ध आपका भी युद्ध है। जी हां दोस्तों, इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने ईरान और हिजबुल्लाह को चेतावनी देते हुए कहा है कि वे उत्तर में हमारी परीक्षा न लें। नेतन्याहू ने सोमवार को इजरायली संसद नेसेट में दिए भाषण में कहा कि हमास को हराने के लिए दुनिया को एकजुट होने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि यह युद्ध आपका भी युद्ध है। बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा कि गाजा पट्टी में हमास आतंकवादी समूह के खिलाफ इजराइल का चल रहा युद्ध अंधेरे की ताकतों के खिलाफ अस्तित्व की लड़ाई है। उन्होंने नेसेट इजरायली संसद के शीतकालीन सत्र के उद्घाटन सत्र में कहा कि 75 साल बीत जाने के बाद भी स्वतंत्रता का युद्ध समाप्त नहीं हुआ है। बेंजामिन नेतन्याहू ने हमास के खिलाफ विश्व एकता का आह्वान किया और कहा कि हमारा युद्ध आपका युद्ध है, यदि हम पूरी तरह से एकजुट नहीं हुए तो यह कल आपके साथ होगा। नेतन्याहू ने कहा कि हम जीतेंगे क्योंकि यहाँ हमारा अस्तित्व दांव पर है। उन्होंने हमास की तुलना नाजी जर्मनी से की और संघर्ष को प्रकाश की ताकतों और अंधेरे की ताकतों के बीच, मानवता और पशुता के बीच युद्ध करार दिया। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अफसर ही चला रहे थे फर्जी पासपोर्ट का रैकेट, बंगाल सिक्किम में सीबीआई ने किया ऐसे भांडाफोड़। जी हां दोस्तों, सीबीआई ने महज कुछ हजार रुपए लेकर नेपाली नागरिकों के भारतीय पासपोर्ट बनाने के आरोप में 24 आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर 2 लोगों को गिरफ्तार किया है। इनमें एक आरोपी पासपोर्ट अधिकारी है। दोस्तों हैरानी की बात यह है कि सीबीआई ने जिन 24 आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज किया है उनमें 16 आरोपी गंगटोक और कोलकाता में तैनात पासपोर्ट अधिकारी हैं, यानी कि लगभग पासपोर्ट दफ्तर में तैनात सारे अधिकारी कर्मचारी ही फर्जी पासपोर्ट बनाने वाले गिरोह का हिस्सा थे। ये सभी लोग मिलकर देश की सुरक्षा के साथ बड़ा खिलवाड़ कर रहे थे, जिसमें सीबीआई ने कार्रवाई की। सीबीआई ने 14 अक्टूबर को कोलकाता, दार्जिलिंग और सिलीगुड़ी में 50 जगहों पर छापेमारी कर गैंगटोक के पास गंगटोक के पासपोर्ट अधिकारी गौतम कुमार साहा और दीपू छत्री को रिश्वत के पैसों के साथ गिरफ्तार कर लिया था। इसके बाद छापेमारी में एजेंसी ने काफी सारे फर्जी दस्तावेज, पासपोर्ट और 3.08 लाख रुपए भी बरामद किए। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, राहुल गांधी बोले प्रधानमंत्री को मणिपुर से ज्यादा इजराइल में दिलचस्पी, मणिपुर अब एक राज्य नहीं रहेगा, जाति के आधार पर दो हिस्सों में बढ़ जाएगा। जी हां दोस्तों, कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी को मणिपुर की तुलना में इजराइल में होने वाली घटनाओं की ज्यादा चिंता है। 3 मई के बाद से हिंसा से जूझ रहा मणिपुर अब एक राज्य नहीं रहेगा, बल्कि जाति के आधार पर दो हिस्सों में बंटने वाला है। उन्होंने कहा है कि मेरे लिए यह हैरानी की बात है कि देश के प्रधानमंत्री और भारत सरकार को इजराइल हमास जंग में इतनी दिलचस्पी क्यों है, लेकिन मणिपुर में क्या हो रहा है इसमें उन्हें दिलचस्पी क्यों नहीं है। वहां लोगों की हत्याएं हो रही है, महिलाओं के साथ छेड़छाड़ हो रही है और बच्चों को मारा जा रहा है। यह शर्म की बात है कि हमारे यूनियन के नेता मणिपुर में इतना सब होने के बाद भी वहां नहीं गए। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने 16 अक्टूबर को मिजोरम के आइजोल में जनसभा को संबोधित करते हुए यह बातें कही थी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, 94 करोड़ कैश, 8 करोड़ के हीरे, 30 लग्जरी गाड़ियां, इनकम टैक्स के रेड में 1 अरब से अधिक की संपत्ति हुई जब्त। जी हां दोस्तों, कर्नाटक, तेलंगाना, दिल्ली और आंध्र प्रदेश में 55 से अधिक स्थानों पर ठेकेदारों और रियल एस्टेट डेवलपर्स पर चल रही छापेमारी में आयकर विभाग ने लगभग 94 करोड़ रुपए नकद जब्त किए हैं। CBDT ने बताया कि इस छापेमारी के दौरान 94 करोड़ रुपए, 8 करोड़ रुपए के सोने और हीरे के आभूषण और 30 लग्जरी गाड़ियां जब्त की गई। तलाशी 12 अक्टूबर को शुरू की गई थी और इस दौरान विभाग द्वारा बेंगलुरु और पड़ोसी राज्य तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के कुछ शहरों के साथ साथ दिल्ली में 55 परिसरों में भी रेड की गई। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड CBDT ने एक बयान में कहा कि तलाशी के परिणाम स्वरूप लगभग 94 करोड़ रुपए की बेहिसाब संपत्ति नकदी और 8 करोड़ रुपए से अधिक के सोने और हीरे के आभूषण, कुल मिलाकर 102 करोड़ रुपए से अधिक की जब्ती हुई है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, गाजा खाली करने का आदेश, मरीज कहां जाएं, डॉक्टर्स बोले हम उन्हें छोड़कर नहीं जाएंगे। WHO ने कहा मरीजों को मजबूर करना मृत्युदंड जैसा। जी हां दोस्तों, इजराइल जल्द ही गाजा पर जमीनी हमला करने वाला है। इसके पहले उसने लोगों से गाजा खाली करने के लिए कहा है। अस्पतालों को भी खाली करने की बात कही गई है। इजरायली सेना का कहना है कि वह यहां बमबारी करेगा। दरअसल दोस्तों, इजरायली सेना ने नॉर्थ गाजा में रह रहे लोगों से साउथ गाजा की तरफ जाने के लिए कहा है। ऐसे में मरीजों को भी अस्पताल से हटाना है, लेकिन डॉक्टर्स का कहना है कि वे मरीजों को छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे, नहीं अस्पताल खाली करेंगे, क्योंकि मरीजों को रिलोकेट करना नामुमकिन है। उन्हें गाजा में ही दूसरे सुरक्षित अस्पतालों में भी जगह नहीं मिल पाएगी, क्योंकि किसी भी अस्पताल में जगह नहीं है। गाजा में 22 अस्पताल हैं, यहाँ 2000 से ज़्यादा मरीज भर्ती हैं। गाजा के सबसे बड़े अल शिफा हॉस्पिटल में 70 पेशेंट वेंटिलेटर पर है। इजरायली हमले में घायल सैकड़ों लोग भी हर घंटे अस्पताल पहुंच रहे हैं। उधर दोस्तों वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO का कहना है कि गाजा के अस्पतालों में भर्ती मरीजों को अस्पताल खाली करने के लिए मजबूर करना मृत्युदंड जैसा है।
इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, गगनयान की पहली टेस्ट फ्लाइट का समय हुआ तय। 21 अक्टूबर सुबह 7 से 9 बजे के बीच होगी लॉन्चिंग। 4 टेस्ट फिर अनमैंड और मैंड मिशन भेजेंगे। जी हां दोस्तों, Indian Space Research Organisation ISRO Bharat से पहले human space flight mission Gaganyaan के क्रू एस्केप्स सिस्टम की टेस्टिंग 21 अक्टूबर को सुबह 7 से 9 बजे के बीच करेगा। आसान भाषा में कहें तो मिशन के दौरान रॉकेट में गड़बड़ी होने पर अंदर मौजूद एस्ट्रोनॉट को पृथ्वी पर सुरक्षित लाने वाले सिस्टम की टेस्टिंग होगी। गगनयान मिशन के टेस्ट व्हीकल ऑर्बिट मिशन 1 TVD-1 को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया जाएगा। इस फ्लाइट में 3 हिस्से होंगे। अबार्ट मिशन के लिए बनाया single stage liquid rocket, crew model और crew escape system. Crew model के अंदर का वातावरण अभी वैसा नहीं होगा जैसा मैंड मिशन में होगा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, 128 साल के बाद ओलंपिक में क्रिकेट खेला जाएगा। 2028 लॉस एंजलिस ओलंपिक में 5 नए खेलों को मिल चुकी है मंजूरी। जी हां दोस्तों, लॉस एंजलिस ओलंपिक 2028 में क्रिकेट भी खेला जाएगा। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी अध्यक्ष थॉमस बाक की अगुवाई में सोमवार को मुंबई में हुई बैठक में इस पर अंतिम फैसला किया गया। क्रिकेट इससे पहले 1900 के पेरिस ओलंपिक में खेला गया था, यानी कि 128 साल बाद क्रिकेट की ओलंपिक में वापसी होगी। दोस्तों IOC कार्यकारी बोर्ड के अधिकारियों की बैठक में क्रिकेट समेत 5 खेलों को शामिल करने के फैसले पर मोहर लगाई गई। इनमें क्रिकेट के अलावा baseball, softball, flag football, squash और लैक्रोस शामिल है। इसी महीने 13 अक्टूबर को इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी IOC ने लॉस एंजलिस ओलंपिक 2028 में क्रिकेट को शामिल करने के प्रस्ताव को स्वीकार किया था। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, महुआ मोइत्रा ने सवाल पूछने के लिए केश लिया, भाजपा सांसद का बड़ा आरोप, टीएमसी नेता सीबीआई जांच को है तैयार। जी हां दोस्तों, भाजपा के सांसद निशिकांत दुबे ने रविवार को लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को पत्र लिखकर तृणमूल कांग्रेस टीएमसी की सांसद महुआ मोइत्रा के खिलाफ एक जांच समिति गठित करने और उन्हें सदन से तत्काल निलंबित करने की मांग करते हुए आरोप लगाया है कि संसद में सवाल पूछने के बदले में टीएमसी नेता ने व्यवसायी दर्शन हीरानंदानी से बतौर रिश्वत कैश और गिफ्ट लिया। वहीं महुआ मोइत्रा ने भाजपा सांसद के आरोपों का जवाब देते हुए कहा कि अडानी के ऑफशोर मनी ट्रेल over invoicing बेनामी खाते की जांच पूरी होने के ठीक बाद सीबीआई का जांच के लिए स्वागत है। निशिकांत दुबे ने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को पत्र लिखकर महुआ मोइत्रा के खिलाफ जांच करने और सवाल पूछने के बदले नगद लेने के लिए उन्हें सदन से तत्काल निलंबित करने की मांग की है।